संक्रमण फैलने की रफ्तार से देखें तो इस वक्त बंगाल में भी हालात सबसे ज्यादा खराब हैं। बंगाल में पिछले 24 घंटे में 18,000 से ज्यादा कोरोना मामले दर्ज किए गए हैं। देश में सबसे ज्यादा पॉजिटिविटी रेट करीब उनतीस प्रतिशत इस समय बंगाल में ही है, लेकिन कोलकाता में पॉजिटिविटी रेट 50 फीसदी को भी पार कर गया है। ऐसे हालात में ममता सरकार ने पार्लर और सैलून 50 फीसदी क्षमता से चलाने की इजाजत दे दी है। देखिए कोलकाता से आज तक संवाददाता प्रेमा राजाराम की रिपोर्ट।
शुक्रवार तक 18,213 नए कोरोना मामले सामने नजर आए पश्चिम बंगाल में और फिलहाल अभी नाइट कर्फ्यू में कोई राहत नहीं है, लेकिन एक खुशखबरी है कि जो सैलून्स और ब्यूटी पार्लर्स हैं उनको अभी अनुमति दी गई है कि 50% कैपेसिटी पर ऑपरेट किया जा सकता है और जो स्टाफ है उनको डबल डोज वैक्सीन लेना पड़ेगा और इसके अलावा जो बाकी कोविड के नियम है वो नियम उनको दिमाग में रखते हुए यहाँ पे ऑपरेट करना पड़ेगा। आइए हम उनसे बात करते हैं जो सलून में जो रहते हैं, वो जो सलून ऑपरेट करते हैं। आपको क्या दिक्कत होता है जब सपोज एक लॉकडाउन होता है, जैसे लॉकडाउन आपने देखा है पहले, अभी जब सरकार ने कहा था कि बंद होना चाहिए, अभी आपको राहत मिली है कि आप लोग अभी ये खोल सकते, तो आपको कैसे फील हो रहा है?
मैं तो बहुत ही खुश हूँ जब ये परमिशन मिला है कि खोल सकते हैं, नहीं तो क्या हाल हो चुका था ये मैं बोल नहीं पा रहा हूँ। कैसा चलता, कैसे मेंटेन करता, ये हमें कुछ नहीं पता था। जब मुझे पता चला कि आज से हम लोग सैलून खोल सकते हैं, मैं बहुत ही हैप्पी हूँ। मेरे साथ ऑल ओवर स्टाफ बहुत हैप्पी है। हम लोग सरकार को लॉर्ड थैंक्स कहना चाहते हैं कि हम लोग को ये परमिशन दिया है, क्योंकि हम लोग ऑल ओवर हमेशा सेफ्टी लेके काम करते हैं। हम लोग हमेशा सैनिटाइज करते हैं अपने खुद और स्टाफ को, क्लाइंट को, ऑल ओवर को। तो हम लोग हमेशा अपने सेफ्टी लेके काम करते हैं, मगर हमेशा हम लोगों पर ये प्रॉब्लम आता है कि जब सैलून लॉकडाउन, सैलून लॉकडाउन, हमारे इतना सारे स्टाफ होते हैं ऑल ओवर कैलकाटा में, इतने सारे कलीग होते हैं, उन लोग कैसे ये मेंटेन करेंगे? ये सरकार का सोच ले तो ये नहीं प्रॉब्लम होता है, मगर फिर भी थैंक्स के आज हम लोगों को परमिशन मिल गया है।